नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रशांत जोशी, ePragya चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम BSNL के landline एवं मोबाइल बिल का भुगतान UPI Method, जी हां, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के माध्यम से किस प्रकार कर पाते हैं, वह हम वीडियो में देखेंगे।
यदि आपने हमारा चैनल ePragya सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर कीजिए क्लिक और बेल आइकन को प्रेस कीजिए इसी प्रकार के वीडियो लगातार सबसे पहले पाने के लिए।
यद्यपि ऑनलाइन बिलों का भुगतान credit card, debit card, net banking के माध्यम से विभिन्न ऐप्स एवं वेबसाइट से हो सकता है, किंतु UPI Method के लिए केवल चंद विकल्प ही हमारे पास में अवेलेबल हैं। उन विकल्पों को हम आज के वीडियो में देखेंगे, जिसमें से Paytm App, राजस्थान सरकार के Emitra App एवं bsnl.co.in website, इन पर विद्यमान UPI Method से हम इन बिलों के भुगतान को ऑनलाइन किस तरह से करेंगे, यह हम लाइव वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले मैं Paytm App पे जाता हूं। Paytm App में रिचार्ज और पे फॉर landline, इस पे मैं क्लिक करता हूं। यहां पर अपने landline bill के लिए जो हमारा ऑपरेटर है BSNL, उसको मैंने सेलेक्ट किया। जो मेरा अकाउंट नंबर था वो यहाँ पे मैंने पेस्ट किया। बिल से संबंधित सारी डिटेल्स इसमें मैंने भरी हैं। अब payment के लिए प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर payment के लिए मेरे Paytm से बैलेंस कुछ एक हज़ार चार सौ चौवालीस रुपये और कुछ रुपए जो हैं वो मेरे BHIM की जो UPI आईडी है उसके माध्यम से, तो ये दोनों के माध्यम से payment किया जा सकता है। मैं चा-, यदि यह चाहूँ कि मेरा सारा का सारा भुगतान है वो मेरी UPI आईडी से, मेरे लिंक्ड बैंक से ही हो, तो मैं इस चेक मार्क को अनचेक कर सकता हूं यहाँ पर। तो उस कंडीशन में सारा जो भुगतान है दो हज़ार एक सौ चौंतीस रुपये का वो मेरी UPI आईडी के माध्यम से ही होगा। तो अब इसके माध्यम से अगर पे करना है तो मैं पे नाउ पर क्लिक कर देता हूं। इस पे क्लिक करने के बाद में BHIM ऐप पर हमारे पास में एक payment के लिए रिक्वेस्ट आएगी, उस रिक्वेस्ट को जाकर के हमें एक्सेप्ट करना होगा यह भुगतान करने के लिए। तो अब हम देख लेते हैं, जैसा कि हमने मैसेज में देखा ऊपर कि हमारे पास में रिक्वेस्ट, कलेक्ट रिक्वेस्ट आ चुकी है। इसको हम BHIM ऐप में भी चेक कर लेते हैं।
तो जैसा कि माई इंफॉर्मेशन के ट्रांजैक्शन में वन पेंडिंग रिक्वेस्ट आई है, यह पेंडिंग रिक्वेस्ट हमारी Paytm के माध्यम से landline के बिल भुगतान के हेतु आई है और पे बटन पे क्लिक करके और उसके बाद में हम हमारी ये जो पिन है इससे रिलेटेड, ट्रांजैक्शन से रिलेटेड वो प्रविष्ट करके हम payment कर सकते हैं। तो यह था हमारा प्रथम तरीका। अब हम इसको डिक्लाइन कर देते हैं, क्योंकि यह एजुकेशनल पर्पज़ से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब हम जो हमारा दूसरा तरीका है जिसके माध्यम से payment करते हैं, तो उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान राजस्थान का जो ऐप है Emitra App, उसको हमें प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना होगा और उसके पश्चात हम अपना बिल पे कर सकते हैं विदाउट लॉगिन हुए, जो कि ऊपर ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक करके, अथवा लेफ्ट साइड में ट्रिपल बार वाला जो ऑप्शन है उसमें जा कर के डायरेक्ट पे बिल, दोनों से यही एक ही स्क्रीन सामने आएगी। उस स्क्रीन में हम अपनी जो सूचनाएं हैं वो प्रविष्ट करेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो अपना जो मोबाइल नंबर है वो मैं यहाँ से प्रविष्ट कर देता हूँ। चूँकि BSNL का payment करना है तो सर्विस से रिलेटेड जो विकल्प हैं उसमें से BSNL Bharat Sanchar Nigam limited select कर लेता हूं और उसकी कौन सी सर्विस के लिए पे करना चाहते हैं तो BSNL mobile and landline post bill को हमने सेलेक्ट कर लिया है। उसके पश्चात हमें अपना landline नंबर यहाँ पे डालने होंगे। किस प्रकार का रिचार्ज कर रहे हैं, landline है, landline को सेलेक्ट कर लेते हैं। हमारा अकाउंट नंबर जो BSNL का है जो बिल पर आता है उसको भी मैं यहाँ पेस्ट कर देता हूँ और फैच बिल अमाउंट पे क्लिक करना होगा। इसके पश्चात सम्मुख आई ये जो विंडो है इसमें हमें पे विदाउट लॉगिन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि हमने Emitra की ऐप में लॉगिन अभी तक नहीं किया है, इसीलिए यहाँ पर भी हम विदाउट लॉगिन विकल्प को ही चयन उसका करेंगे। इसके बाद जो सामने payment के अलग-अलग मेथड्स आए हैं उसमें से हम यहाँ पर UPI जो मेथड जो हमारा आज का उद्देश्य है उसको सेलेक्ट करेंगे और फिनेकस UPI RPP इस विकल्प को चयन करेंगे। उसके पश्चात नीचे जो पे नाउ का जो बटन है इस पे हम क्लिक करेंगे। अभी हमने चूंकि VPA नहीं दिया है तो यहाँ पे पहले VPA भी देना है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपना VPA देंगे और यहाँ पर प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे।
अब BHIM ऐप में कलेक्ट रिक्वेस्ट आनी चाहिए, जो कि हमने दोबारा देखा कि मैसेज आ चुका है। भीम ऐप में दोबारा हम जाकर के देख लेते हैं तो एक पेंडिंग ट्रांजैक्शन पुनः दिखा रहा है Emitra at the rate T J S B. तो ये वही रिक्वेस्ट है जो कि हमने Emitra App के माध्यम से की है। यह द्वितीय विकल्प को भी हम अभी सेलेक्ट नहीं करते हैं, इसको भी डिक्लाइन कर देते हैं, ताकि हम अपने तृतीय जो विकल्प था, जो सबसे अच्छा विकल्प मुझे लगा, उस विकल्प के माध्यम से हम payment करके लाइव अभी चेक करेंगे। तो अब हमारा जो तीसरा विकल्प है वो है bsnl.co.in की जो वेबसाइट है, वहाँ पर हम जाएंगे। तो ये वेब पेज मैंने पहले से सेव किया हुआ है, यहाँ पर हम आ चुके हैं। यहाँ पर जो विकल्प है landline ब्रॉडबैंड बिल्स, इस पे हम क्लिक करेंगे। इसके पश्चात जो विभिन्न विकल्प आए हैं उसमें इंडिविजुअल FTTH bill, इस विकल्प को चयन करेंगे। इसके पश्चात ये नाम यहाँ आ रहा है, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पास पश्चात मेरी कुछ डिटेल्स यहाँ पर आई हैं, उन डिटेल्स और कैप्चा को फिल करेंगे और सबमिट बटन पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जो विकल्प आया है इस पे हम पे now button पे क्लिक करेंगे। विभिन्न जो विकल्प आए हैं उसमें internet banking, credit card, debit card, cash card, wallet या UPI payments. तो हमारा जो उद्देश्य है UPI Payment से पे करना, तो उसके लिए हम UPI Payment पे क्लिक करेंगे। उसके पश्चात हमें फेडरल बैंक ये जो आइकन आ रहा है इस पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक करेंगे, इसको सेलेक्ट किया। उसके पश्चात कंटिन्यू फॉर payment, इस कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब हमें ये जो सामने जो बॉक्स आया है इसमें अपना UPI ID enter करना है और कंटिन्यू बटन पे आगे क्लिक करेंगे। पुनः भारत इंटरफेस फॉर मनी, वहाँ पर कलेक्ट रिक्वेस्ट आ चुकी है। इसको हम दोबारा BHIM ऐप में जाकर के भी चेक करेंगे। फेडरल BSNL पे रिक्वेस्ट भेजी है, वो रिक्वेस्ट आ चुकी है। अब पे बटन पे हम क्लिक करेंगे और पे बटन पे क्लिक करेंगे, कंफर्म पे क्लिक करेंगे, हमारा UPI पिन डालेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। मनी सेंड सक्सेसफुली, तो कुल मिलाकर हमारे पास में अब मनी भेजी जा चुकी है, हमारे पास में इसका मैसेज भी आ चुका है। ये मोबाइल के payment के लिए हमें मोबाइल बटन को क्लिक करके वही जो मेथड अभी हमने जो डिस्कस किया है उसको हम फॉलो कर सकते हैं। इस प्रकार हमने दोस्तों देखा कि किस प्रकार से BSNL के जो बिल्स हैं, चाहे वो landline के बिल्स हों या हमारे मोबाइल के बिल्स हों, वो UPI Method से किस तरह से हम उनको पे कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।